Hello guys, welcome back to my channel. So कैसे हो आज सब? इंटीरियर में लाइटनिंग का सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल रहता है, ये लाइन ना मैंने सौ बार बोली है। एंड आपकी डेली एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करने के लिए लाइट का सही पोजीशन पे होना बहुत ज़रूरी है। ये लाइन भी मैंने हज़ार बार तो बोली ही है अपने चैनल पे। उसके बाद भी जो एक कमेंट है वो सबसे ज़्यादा आता है, वो है कि क्या मैम हम पूरे घर के अंदर COB लाइट्स यूज़ कर सकते हैं? तो यार लाइटनिंग की सिलेक्शन में और इंस्टॉलेशन में बहुत सारी कॉमन मिस्टेक्स हैं जो हर कोई करता है। लाइक बीइंग अ डिज़ाइनर शायद अपने करियर के स्टार्टिंग में मैंने भी की होगी, and being a home individual या होम ऑनर अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप ये गलती कर रहे हो या करने वाले हो या फिर कर चुके हो, बट ट्रस्ट मी ये गलती का आपके दिमाग में आ चुका है। लेकिन आपको ये गलतियां नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी है, उसके प्रो उसके कॉन्स सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। स्टार्टिंग करते हैं आपके क्वेश्चन से ही, क्या हमें पूरे घर में COB लाइट्स यूज करनी चाहिए? तो नहीं करनी चाहिए। उसका रीज़न क्या है? आपका लिविंग एरिया है या फिर आपका बेडरूम है, हर जगह पे ना डिफरेंट काइंड ऑफ एक्टिविटीज़ होती हैं। मतलब कि बेडरूम में है शायद आप पढ़ रहे होंगे, लिविंग एरिया है शायद आपको आ, बैठ के टीवी देखना है। Like different different kind of activities होती हैं एंड जो लाइट्स होती हैं वो उनको एक्टिविटीज़ के हिसाब से ही प्लेस किया जाता है। अब फर्स्ट क्वेश्चन, क्या हमें COB लाइट्स हर जगह यूज़ करनी चाहिए? तो गाइज नहीं, हमें लाइट्स के साथ प्ले करना है। मतलब कि आपके घर में डिफरेंट टाइप्स की लाइट होना बहुत ज़रूरी है। अगेन एक्टिविटी सेम नहीं है तो लाइट्स कैसे सेम हो सकती है? अब जैसे कि ना हम पंद्रह साल पुरानी बात करते हैं, हम सबके घर में ना ट्यूबलाइट्स होती थी, बहुत घर में आज भी होंगी। तो ट्यूबलाइट्स की हम लोगों को आदत है, उसका मेन पर्पस क्या होता है, उस एक लाइट से अपना पूरा कमरा ना अच्छे से लाइट अप हो जाता था। तो उस ट्यूबलाइट की रिप्लेसमेंट क्या है? हमारी सीलिंग की panel light. काम क्या होता है panel light का कि जो लाइट्स आ रही है उसको यूनिफॉर्मली पूरे रूम में स्प्रेड करना, मतलब कि पूरे रूम में एक जैसी लाइट्स आना बिना किसी ऑब्जेक्ट को रिफ्लेक्ट किए। मतलब कि लाइट्स होंगी लेकिन परछाई बहुत कम होगी। लेकिन जो COB लाइट्स होती हैं अगेन वो वी बनाती है, मतलब कि जिस एरिया में उसने वी बनाया है उस एरिया में लाइट है लेकिन बाकी एरिया में हल्का सा अंधेरा है या फिर आपको शेडोज नजर आएंगे। तो गाइज अगर आप अपने लिविंग एरिया में हैं तो आप नहीं चाहोगे कि जो लाइट है वो सिर्फ फर्नीचर पे आए या सिर्फ आप पे आए, बाकी पार्ट में अंधेरा रहे। आपने अक्सर बहुत सारी रेफरेंस देखी होंगी जिसके अंदर सिर्फ एक चीज़ पे फोकस है। तो प्रैक्टिकली आप अगर डेली ऐसा फोकस अपने घर में लेकर आओगे ना तो ट्रस्ट मी आप पाँच से छः दिन में बहुत ज़्यादा फेडअप हो जाओगे। बिकॉज यूनिफॉर्म लाइट, हम सबको आदत है कि जो पूरा रूम है वो एक जैसा लाइट अप हो, तो इसलिए हम लोग हमेशा सीलिंग के अंदर ना पैनल को और Cob को आपस में मिक्स करते हैं। खाली Cob हम यूज़ कर सकते हैं लेकिन पैसेज एरिया में या फिर foyer एरिया में, जहाँ पे आपको कुछ और एक्टिविटीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन आपका लिविंग हो गया, आपका किचन हो गया, आपका बेडरूम हो गया, वहाँ पे कभी भी Cob मत देना। हमेशा Cobs को पैनल के साथ मिक्सअप करो, खाली Cobs नहीं दोगे आपको एक दिन दो दिन अच्छा लगेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के बाद ना आप खुद परेशान हो जाओगे कि आपके घर में सफिशिएंट लाइटनिंग नहीं है। तो इसलिए बीइंग ए डिज़ाइनर मैं आपको बार बार ये लाइन बोलती हूँ, खाली Cob लगाना से घर अच्छा लगेगा तो ये एक मिथ है। ऑफकोर्स Cob घर के इंटीरियर को हाईलाइट करती है, लेकिन उसका पर्पस है उसको यूज़ करने का, उसको हम ऐसी लोकेशंस पर देते हैं जहाँ पे हम चाहते हैं कि फोकस हो। लेकिन आप ऐसा तो बिल्कुल नहीं चाहोगे कि पूरे घर में सिर्फ फोकस हो, मतलब कि एक इंसान वहाँ रह रहा है उसको अपनी डेली एक्टिविटीज से ज़्यादा लगाव होगा या फिर फोकस है, बिकॉज फोकस गेस्ट एक दिन आएंगे दो दिन आएंगे, लेकिन वहाँ पे आपको रोज रहना है, तो आपको वहाँ पे panel light की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसलिए नेक्स्ट टाइम से कभी भी खाली Cob के बारे में सोचो तो ये सोचना कि आप पैसे वेस्ट कर रहे हो, आपको सिर्फ तीन चार दिन अच्छा लगेगा, उसके बाद आप बहुत ज़्यादा फेडअप होने वाले हो। सेकेंड सबसे बड़ी गलती जो लोग कहते हैं कि क्या मैं पूरे घर में सिर्फ वार्म वाइट लाइट रखूं, क्या मैं पूरे घर में सिर्फ नेचुरल वाइट लाइट रखूं, या फिर क्या पूरे घर में सिर्फ कूल वाइट लाइट रखूं। तो गाइस जो कूल वाइट लाइट होती है, मतलब कि बिल्कुल वाइट लाइट, वो हम यूज़ करते हैं हॉस्पिटल्स में, कॉलेज में, स्कूल्स में, जहाँ पे आपका पर्पस क्या है, आपको पढ़ना है, पेशेंट्स को ट्रीट करना है, मतलब कि आपको बिल्कुल वाइट लाइट चाहिए, उस लाइट के अंदर किसी भी चीज़ का कोई मिक्सचर ना हो। तो अपने घर के अंदर आपको कभी भी कूल वाइट लाइट यूज़ नहीं करनी है। घर के अंदर ना लाइट सनलाइट की होती है, यानी कि हल्की वाइट में ना पेल येलो जो टच होता है, यानी कि नेचुरल वाइट लाइट हम वो यूज़ करते हैं घर के अंदर, ताकि डेप्थ भी हो और वाइट लाइट है वो आपके परफॉर्मेंस में आपकी हेल्प भी करे। एंड अगेन जो इंटीरियर है ऑफकोर्स येस वो हाईलाइट होता है वार्म लाइट से, तो इसका मतलब नहीं है कि आपके घर की सारी लाइट्स येलो होंगी, नो। जो आपकी Cob लाइट्स हैं या फिर जो आपकी कोव लाइट्स हैं या हिडन लाइट्स हैं उनको आप येलो कर सकते हो, लेकिन सारी लाइट्स को येलो नहीं करना। इसका एक सिंपल सा रूल है, जो पैनल लाइट्स होती हैं उनको आप नेचुरल वाइट लाइट रखो एंड जो बाकी लाइट्स हैं लाइक Cob है या फिर कोव लाइट्स है उनको आप warm light warm white light का टच दे सकते हो। लेकिन सारी लाइट्स को सिर्फ वाइट मत रखना एंड सारी लाइट को सिर्फ येलो लाइट मत रखना, वो अच्छी नहीं लुक देती एंड कुछ टाइम बाद आप खुद ही बोर हो जाओगे बिकॉज आपका घर है वहाँ पे हर टाइम एक सेम मूड नहीं रहता। कभी आप कुछ काम कर रहे हो तो आपको वाइट लाइट चाहिए एंड कभी एक पार्टी मूड है, यू वांट कि वार्मनेस हो, कॉजीनेस हो, तो आपको येलो लाइटनिंग की नीड होगी उस टाइम पे। इसलिए हम सीलिंग पे डिफरेंट लाइट्स यूज करते हैं and different type of temperature भी यूज करते हैं। तो आपको ये दो बिगेस्ट मिस्टेक अपने घर में बिल्कुल भी नहीं करनी। So guys that's all for the video. I hope do you like it. If you do so तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you guys for watching.